अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। तो मैंने सबसे पहले लिया है एक किलो फ़ाइन आटा और उसमें तकरीबन टू टीस्पून मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है और साथ साथ इसके मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ ज़ीरा। एक चमची आपको इसके अंदर जो है वो ज़ीरा ऐड करना है और अब हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन से बहुत ही मज़ेदार टेस्ट भी आएगा और ये फ़ायदेमंद भी होती है बहुत। तो अजवाइन हम मैंने इसके अंदर तकरीबन वन सॉरी हाफ़ टी स्पून मैंने इसके अंदर अजवाइन ऐड कर दी है, आधी चमची। अब इसके अंदर तकरीबन हम आधा कप तेल डालेंगे। तेल ज़्यादा क्वांटिटी में इसलिए डाल रहे हैं कि इससे जो है वो आपके पराठे बहुत ख़स्ता और बहुत ही मज़ेदार बनेंगे, नरम होंगे और ऊपर से क्रिस्पी भी होंगे। तो आप देखिएगा इंशाअल्लाह इस तरकीब से आप आटा गूंदेंगे और बनाएंगे तो आपके पराठे बहुत ही मज़ेदार बनेंगे। तो अब सब चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद इसको नीम गर्म पानी से हम आटे को जो है वो गूंद लेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंडा भी ना हो, नीम गर्म पानी होते आटा जो है वो बहुत अच्छे से गूंद जाता है। आटा बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं गूंदना है और बहुत ज़्यादा नरम भी ना हो, मीडियम हो, मतलब थोड़ा नरम ज़्यादा हो ताकि आपके पराठे जो है वो आसानी से बन जाएँ। तो अब हम इसको तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए इसको हम ढक के रख देंगे आटे को और उसके बाद जो है मैं आपको बताती हूँ कि कैसे बनाना है। तो मैंने 10 मिनट तक ढक दिया था इसको। अब मैंने एक पेड़ा ले लिया है और अब मैं इसको बेल के बताती हूँ। बहुत आसान तरीके बताऊँगी, बहुत ही easy तरीके का paratha बताऊँगी, कोई भी बना सकता है, बहुत आराम से लच्छा भी बन जाएगा और बहुत मज़ेदार बनेगा। मैं तो ज़्यादातर paratha इसी स्टाइल में बनाती हूँ, वो जो जिस तरह हम राउंड राउंड करके लच्छा बनाते हैं वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट भी होता है, तो मैं इस तरह से बनाती हूँ। आप देख लें, पहले मैं अच्छी तरह से बेल लिया, अब इसके अंदर थोड़ी सी खुश्की डाल दी है आटा, ताकि जो है ये अच्छा क्रिस्पी बनता है इस तरह से। और थोड़ा सा इसके अंदर हम ऑयल ऐड कर देंगे, तकरीबन वन स्पून हम इसमें ऑयल ऐड कर देंगे और इस तरह से इसको स्प्रेड कर देंगे। और अब आपको मैं बता दूं कि किस तरह से आपको इसको फ़ोल्ड करना है। तो पहले आपको एक साइड से फ़ोल्ड करना है, ठीक है, फिर जो सेकंड दूसरी साइड है वहाँ से हम इसको फ़ोल्ड करेंगे और फिर दोनों तरफ से हमने इसे बीच में ला के इसको स्क्वायर शेप में बनाना है। तो आप देख लें बहुत ही easy है, बहुत सिंपल है और इससे बहुत मज़े का paratha भी बनेगा, आप देखिएगा। तो अब हम इसको अच्छी तरह से बेल लेंगे। अच्छा, अब मैं आपको बेल के दिखाती हूँ कि किस तरह से आपको बेलना है। इस तरह बेलना है कि एक स्क्वायर शेप आ जाए इसकी पराठे की, और ये बहुत आसान है, आपको बस साइड चेंज कर करके आपको इसको बेलना है, ठीक है। और अब हम इसको अच्छी तरह से बेलने के बाद जब तक हमारा तवा में जो है हम पैन को गर्म करते हैं और जब वो पैन गर्म हो जाएगा उसके अंदर हम ये paratha ऐड कर देंगे।
जी तो हमारे पराठे की शेप तैयार हो गई है। अब मैं इसको पैन में डाल दूँगी, ठीक है। और जब ये थोड़ा सा गर्म होता है तो फिर मैं इसकी जो है वो साइड चेंज कर दूँगी। तो थोड़ा सा ये गर्म हो गया है, अब मैं इसकी साइड चेंज कर रही हूँ। और ये देखिए आप एक तरफ से हल्का हल्का ब्राउन हो गया है। आपको भी बिल्कुल इसी तरह पकाना है तो इससे आपका जो है वो result बहुत ही अच्छा आएगा पराठे का। तो अब आप थोड़ा सा इसको सेक लें, दोनों साइड से आप जो है वो थोड़ा सा अपने पराठे को सेक लें। तो इससे क्या होगा कि आपका paratha कच्चा नहीं रहेगा और चारों तरफ से अच्छी तरह से ये सेक जाएगा, मतलब कुक हो जाएगा। तो अब मैं इसके अंदर ऑयल ऐड करूँगी, तकरीबन वन स्पून मैं इसके अंदर ऑयल ऐड कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं कि ज़बरदस्त सा फूलना स्टार्ट हो गया है ये और तकरीबन हमारा paratha जो है वो तैयार हो गया है। कितना ज़बरदस्त मज़ेदार सा एक क्रिस्पी क्रिस्पी paratha जो है वो रेडी हो गया है। तो बस अगर आप इसी तरीके से बनाएंगे तो बिलीव करें कि आपके पराठे का result बहुत ज़बरदस्त आएगा। ये खाने में भी बहुत मज़ेदार होता है और देखने में भी आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत लग रहा है। तो बस अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर कर दीजिएगा और अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए इंतज़ार कीजिएगा। जब तक के लिए इजाज़त चाहती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।